नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको अवगत है, दीक्षा पर छह नए कोर्स अपलोड किए गए हैं जो ध्यानाकर्षण मॉड्यूल में दिए गई 18 शिक्षण तकनीक पर आधारित हैं। आज की इस वीडियो में हम ध्यानाकर्षण तकनीक 12 परिवेशीय संसाधनों का उपयोग के अंतर्गत आकलन की प्रश्नोत्तरी को देखेंगे कि इसकी आकलन की प्रश्नोत्तरी में कौन-कौन से प्रश्न दिए गए हैं और उनके क्या-क्या उत्तर होंगे। साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video WhatsApp ग्रुप और informative video टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं ध्यानाकर्षण के शिक्षण तकनीक 12 में कौन-कौन से प्रश्न दिए गए हैं। आपको सभी कोर्सेज के लिंक मिल गए होंगे। अगर आपको लिंक नहीं मिले हैं तो आप इसको दीक्षा पोर्टल पे भी आसानी से कोर्स को ढूंढकर आसानी से कर सकते हैं। मैं आपको एक ऐसी टेक्निक बताऊंगा जिसकी वजह से आप दीक्षा पे आसानी से इनको ढूंढ सकते हैं। इसमें आपको सबसे पहले अपने दीक्षा पोर्टल पे जाना होगा। जैसे ही आप दीक्षा पोर्टल पे जाएंगे तो आपको इसके सर्च बार में लिखना है यूपी। सबसे पहले आप इसके सर्च बार में लिखेंगे यूपी, इसको आप आसानी से लिख देंगे यूपी। ये आपका हिंदी में हो रहा है। अगर आप यू उसके बाद पी, पी भी आप इस तरह से ही कैपिटल लेटर लिखेंगे यूपी, और उसके बाद आपको अंडरस्कोर एक जो नीचे होता है अंडरस्कोर वो आपको लगाना है यहां पर। यूपी अंडरस्कोर लगाने के बाद देखिए इसमें आपको इसके सर्च बार में यूपी अंडरस्कोर और ध्यानाकर्षण ये सब आपको लिखना होगा। इस तरह से आप इसमें लिख देंगे। जैसे ही आप यूपी अंडरस्कोर ध्यानाकर्षण लिखेंगे तो आपकी सभी ध्यानाकर्षण की शिक्षण तकनीक आ जाएंगी। ये सबसे आसान तरीका है। अब इसमें हमारी शिक्षण तकनीक है परिवेशीय संसाधनों का उपयोग। हम इसको ऊपर जाएंगे तो देखिए ये हमारा आ गया है ध्यानाकर्षण परिचय, प्रश्न पूछना, अर्जित ज्ञान की पुनरावृत्ति, अवसर सीखने के लिए बातचीत, सभी को शामिल करना, संसाधनों से पूर्ण कक्षा, कक्षा वातावरण, ये पहले वाले हैं आपके। नेक्स्ट है आपका परिवेशीय संसाधनों का उपयोग, ये हमारा आ गया है। इस पे हम क्लिक करते हैं। जैसे हम क्लिक करते हैं हमारा कोर्स आ जाएगा। कोर्स में नामांकन कीजिए, हमने नामांकन किया।
उसके बाद यहाँ पे इसको क्लिक करके साझा न करें पे मैं क्लिक कर देता हूँ तो हमारा कोर्स शुरू हो गया है। अब इसमें कोर्स में दो पार्ट दिए गए हैं, एक वीडियो दी गई है और इसके बाद आकलन दिया है। हम आकलन पे क्लिक करते हैं, वीडियो आप देख लीजिए और सीखना शुरू करें पे क्लिक करेंगे। जैसे हम सीखना शुरू करें पे क्लिक करेंगे, परिवेशीय संसाधनों का उपयोग आकलन हमारे सामने होगा। हमारे सामने पहला प्रश्न है, शिक्षण में परिवेशीय संसाधनों के उपयोग से तात्पर्य, अर्थात इसका क्या तात्पर्य है। पहला है प्राकृतिक संसाधन, दूसरा है विद्यालय व कक्षा में उपस्थित संसाधन, तीसरा है शिक्षार्थी के घर, गांव, आसपास की वस्तुएं और चौथा है परिवेश में पाई जाने वाली सभी वस्तुएं। तो इसका फोर्थ ऑप्शन हमारा सही होगा, परिवेश में पाई जाने वाली सभी वस्तुएं। इस पे हम क्लिक करते हैं और एरो के निशान से आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, परिवेशीय संसाधनों का शिक्षण में उपयोग करने से सीखना होगा। आसान एवं अवधारणाओं को स्पष्ट करने वाला, अव्यवहारिक, महंगा व दुष्कर, व्यावहारिक परंतु समय अधिक लेने वाला, क्षणिक व आनंददायी। तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन सही होगा। इस पे हम क्लिक करते हैं और एरो के निशान से आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, परिवेशीय संसाधन हैं। क्या है परिवेशीय संसाधन? पहला ऑप्शन है अनाज के दाने, पत्तियां, फल फूल, बीज और कंकड़। दूसरा ऑप्शन है हमारा माचिस की तीलियां, आइसक्रीम में प्रयुक्त चम्मच, पेंसिल, रबर, कटर। तीसरा है विद्यालय में उपलब्ध वस्तुएं और चौथा उपरोक्त सभी। तो परिवेश संसाधन कुछ भी हो सकते हैं जिनसे हम बच्चों को पढ़ा सकते हैं, अनाज के दाने भी हो सकते हैं, माचिस की तीली भी हो सकते हैं। तो इसका उपरोक्त सभी आंसर सही होगा। इस पे हम क्लिक करते हैं, एरो के निशान से आगे बढ़ते हैं। कक्षा शिक्षण में परिवेश संसाधनों का प्रयोग सर्वाधिक किया जाना चाहिए। कक्षा शिक्षण से पहले, कक्षा शिक्षण के बाद, कक्षा शिक्षण के दौरान, छुट्टी के समय। तो कक्षा शिक्षण में परिवेश संसाधनों का आपको प्रयोग करना है तो आप कक्षा शिक्षण के दौरान कीजिए। तो इसका थर्ड ऑप्शन सही होगा। इस पे हम क्लिक करते हैं, एरो के निशान से आगे बढ़ते हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में प्रयोग किए जाने वाले उदाहरण होने चाहिए। कौन-कौन से उदाहरण आपके होने चाहिए? पूर्व अनुभव आधारित। अगला प्रश्न है पुस्तक पर आधारित। नेक्स्ट ऑप्शन है परिवेशीय संसाधनों पर आधारित और नेक्स्ट है आपका ए और सी। तो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में जो उदाहरण होते हैं वे आपके पूर्व ज्ञान पर भी आधारित होने चाहिए और परिवेश संसाधनों पर भी आधारित होने चाहिए। तो इसका आंसर ए और सी होगा। इस पे हम क्लिक करते हैं और एरो के निशान से आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है परिवेश संसाधनों का लाभ है कि इसके उपयोग से नंबर एक, बच्चों का सैद्धांतिक विकास क्रियात्मक रूप से होता है।
दूसरा ऑप्शन है बच्चों में प्रकृति के प्रति सम्मान का भाव पैदा होता है। तीसरा ऑप्शन है बच्चों की सृजनात्मकता का विकास होता है। और चौथा ऑप्शन है बच्चे परिवेशीय संसाधनों के महत्व को समझ पाते हैं। तो चारों ही ऑप्शन हमें सही लग रहे हैं। इसमें हमारा लास्ट ऑप्शन जिसमें चारों दिए गए हैं ये हमारा सही होगा, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। उसके बाद एरो के निशान से आगे बढ़ते हैं। परिवेशीय संसाधनों का प्रयोग किया जा सकता है, कहाँ किया जा सकता है? विज्ञान में, गणित में, भाषा में या सभी विषयों के शिक्षण में। तो परिवेशीय संसाधनों का उपयोग सभी विषयों के शिक्षण में किया जा सकता है। इस पे हम क्लिक करते हैं और एरो के निशान से आगे बढ़ते हैं। उसके बाद परिवेशीय संसाधनों से बच्चों का विशेष जुड़ाव होता है। क्यों होता है? इनकी उपलब्धता हर स्थान पर होती है, निःशुल्क और कम दाम में मिलते हैं, बच्चे इनको स्वयं परिवेश से प्राप्त कर एकत्र करते हैं और सभी के लिए सर्वसुलभ होते हैं। वैसे तो सभी ऑप्शन सही लग रहे हैं, लेकिन बच्चे इनको स्वयं परिवेश से प्राप्त कर एकत्र करते हैं, ये ऑप्शन ज़्यादा सही है। इस पर हम क्लिक करते हैं और एरो के निशान से आगे बढ़ते हैं। शिक्षण अधिगम में परिवेशीय संसाधनों का प्रयोग प्रभावी होता है क्योंकि यह सरल और सहज है, रुचिकर है, प्रकृति आधारित है, ज्ञानेंद्रियों और पूर्व ज्ञान पर आधारित है। तो इसका फोर्थ ऑप्शन सही होगा, ज्ञानेंद्रियां और पूर्व अनुभव पर आधारित है। इस पे हम क्लिक करते हैं, एरो के निशान से आगे बढ़ते हैं। परिवेश में उपलब्ध संसाधनों के उपयोग से कक्षा शिक्षण के किस उद्देश्य की प्राप्ति में सर्वाधिक सहायता मिलती है? ज्ञानात्मक उद्देश्य की प्राप्ति में, बोधात्मक उद्देश्य की प्राप्ति में, प्रयोगात्मक उद्देश्य की प्राप्ति में और कौशलात्मक उद्देश्य की प्राप्ति में। तो इसका आपका सेकंड ऑप्शन सही होगा, बोधात्मक उद्देश्य की प्राप्ति में। इस पे हम क्लिक करते हैं और एरो के निशान से आगे बढ़ते हैं। इस तरह हमें से टेन क्वेश्चन हो गए हैं, क्वेश्चन आंसर्ड भी टेन हुए, स्क्रिप्ट जीरो हुए। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जैसे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे स्कोर आपका टेन आउट ऑफ टेन हो जाएगा। तो साथियों, इस तरह से आप के छः के छः कोर्स की वीडियो मैं बना चुका हूं। आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।